क्या आपको 2018 में वायरल हुई ये एक्सप्रेशन के भंडार मोहतरमा याद है, जिनके सिर्फ एक कातिलाना विंक ने पूरी दुनिया और इंटरनेट को इस कदर दीवाना बना दिया था कि 2018 में वो दीपिका पादुकोण और सन्नी लियोन दीदी दोनों को पीछे छोड़कर गूगल की मोस्ट सर्च्ड सेलिब्रिटी बन चुकी थी। पर आज की तारीख में ये कहाँ है और क्या कर रही है? वेल, इसका जवाब तो मैं दूंगा ही, लेकिन उससे पहले हम 2021 में वायरल हुए इन जनाब से मिलते हैं जिनका परिचय ही है बचपन का प्यार, जिसके सिर्फ 12 सेकंड के एक वीडियो ने उसे छत्तीसगढ़ के एक छोटे से गांव से सीधा बादशाह के म्यूजिक वीडियो तक पहुंचा दिया। और इसी के साथ हम जानेंगे कि छाती पीट कर फेमस कैसे होते हैं, वो हरियाणा की शान है। नंबर एक, यशराज मुखाटे। ये वही इंसान है जिनकी वजह से पूरी इंडिया कोकिला बहन के डायलॉग पर झूम गई थी।
तब रसोड़े में कौन था? तब रसोड़े में कौन था? हाँ, कौन था?
ये है इंस्टाग्राम के वायरल सेंसेशन यशराज, जिन्होंने अपने वायरल मैशअप जैसे कि साडा कुत्ता कुत्ता,
ਮਾਰੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਟੋਮੀ, ਸਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਕੁੱਤਾ।
Bikini shoot
Bikini shoot. Bikini, bikini, bikini shoot.
और रसोड़े में कौन था से लोगों के मन में जगह बना ली थी। पर इस सक्सेस की कहानी के पीछे की कहानी थोड़ी सी इंटरेस्टिंग है। यशराज दरअसल पहले एक इंजीनियर थे, जिन्होंने हर इंजीनियर की तरह इंजीनियरिंग छोड़ के बाकी सब कुछ किया। और यहाँ बाकी सब कुछ से मेरा मतलब था मैशअप गाना बनाना। वैसे तो इंजीनियरिंग की पढ़ाई करते वक्त भी उन्होंने यहाँ वहाँ एक आधा म्यूजिक से रिलेटेड काम ये कर चुके थे, पर उनके करियर की गति तब बढ़ी जब कोकिला बेन का यह मशहूर डायलॉग देखा,
तब रसोड़े में कौन था?
जिससे उनको इस पर बीट्स डालकर इंटरेस्टिंग बनाने का आइडिया आया। पर वो जब ये मैशअप बना रहे थे तब उन्हें बिल्कुल भी आइडिया नहीं था कि ये मैशअप अब इतना ज्यादा वायरल हो जाएगा कि इससे बड़े-बड़े सेलेब्स तक पसंद करने लगेंगे। यहाँ तक कि उन्हें डायरेक्ट अनुराग कश्यप ने तक मैसेज करके उनकी तारीफ की थी। और इसी फेम के चलते उन्हें कई सारे लोगों ने कोलैबोरेशन और इंटरव्यूज के लिए कॉन्टेक्ट करने लगे, जिसका पूरा फायदा यशराज ने उठाया। पर इतना नाम कमाने के बाद वो रुकने वाले नहीं थे और वो आज भी ऐसे मजेदार मैशअप्स बनाते रहते हैं। वैसे यही कंटेंट को बनाते बनाते वो इतने मशहूर हो चुके हैं कि उन्होंने फेमस सिंगर्स जैसे ए आर रहमान, अमित त्रिवेदी, सलीम मर्चेंट जैसे बड़े-बड़े लोगों का इंटरव्यू तक लिया है। नंबर दो, जोगिंदर यादव। अब हमारे लिस्ट की अगली पेशकश ये महाशय हैं जो अपनी छाती पीट पीट कर रील्स की दुनिया में अलग ही तहलका मचा रहे हैं।
यो जोगिंदर थरा भाई जोगिंदर मम्मी के इतने डंडे खाता है सन।
अरे कंफ्यूज मत होइए, हम बात कर रहे हैं हरियाणा से आने वाले मशहूर यूट्यूबर और रील सेंसेशन जोगिंदर यादव की, जिन्हें लोग ऑनलाइन हो या थारा भाई जोगिंदर के नाम से जानते हैं। और जोगिंदर के फेम का सफर शुरू हुआ जून 2020 में, जब उन्होंने अपना यूट्यूब चैनल शुरू किया, जहां वो हरियाणवी में कॉमेडी वीडियो अपलोड करते थे। पर शुरुआत में लोगों ने उनके वीडियोस पर उतना गौर नहीं फरमाया। तब जाकर उन्होंने टिकटॉक पर यूं छाती ठोक ठोक कर वीडियो बनाना शुरू कर दिया और इनकी यही अजीब स्टाइल को लोगों ने इतना पसंद किया, या सच कहूं तो नापसंद किया, कि ये रातों रात वायरल हो गए। और उनकी पूंजी वीडियो को वायरल करने में सिर्फ जनता का ही हाथ नहीं था।
बल्कि कई बड़े बड़े यूट्यूबर्स ने जोगिंदर पर रोस्ट वीडियो बनाकर उसे फेमस करने में अपना खुद का योगदान भी दिया था। लेकिन बात यहीं तक सीमित नहीं रही, क्योंकि उनका फेम इतना ज्यादा बढ़ गया था कि जोगिंदर को म्यूजिक वीडियोस में एक्टिंग तक करने का मौका मिला है। नंबर तीन, प्रिया प्रकाश वॉरियर। सबसे पहले तो हम उस कातिलाना विंग की बात करेंगे जिसने रातों रात पूरे इंडिया की सांसें रोक दी थी। जी हाँ, आज आपकी यादें ताजा करने के लिए मैं लेकर आया हूं 2018 की वायरल सेंसेशन प्रिया प्रकाश को, जिनकी एक विंक में पूरे इंटरनेट को मंत्रमुग्ध कर दिया था, जिसके बाद पूरी दुनिया प्रिया की पहली मलयालम मूवी ओरू अडार लव के गाने मणिकैया मलाराया मूवी के म्यूजिक वीडियो को रिलीज के बाद अचानक उनके फैन काफी सारे लोग बन चुके थे।
നേരം കൽബിനുള്ളിൽ മോ.
और भाई बनते भी क्यों नहीं, ये गाने के एक 20 सेकंड के क्लिप में जहां प्रिया आंख मारती हुई दिखाई देती हैं, उसको लोगों ने इतना ज्यादा पसंद किया कि आज वो म्यूजिक वीडियो पर पूरे 10 करोड़ से ज्यादा व्यूज आ चुके हैं। लेकिन इनके एक्सप्रेशन पर सिर्फ जनता ही नहीं बल्कि सेलेब्स भी पागल हो रहे थे, जहां बॉलीवुड एक्टर ऋषि कपूर भी इनकी एक्टिंग के दीवाने हो गए थे और उन्होंने प्रिया की तारीफ करते हुए ट्वीट कर दिया था। यही नहीं, प्रिया का ये सीन इस कदर वायरल हो चुका था कि मशहूर टॉलीवुड एक्टर अल्लू अर्जुन ने प्रिया के सीन को रिक्रिएट किया था और यही व्यूज और फेम के कारण प्रिया के करियर की शुरुआत में उन्हें कई मूवीज और एड के लिए अप्रोच किया गया था, जहां उन्होंने एक एड के लिए पूरे एक करोड़ रुपए की डील तक साइन की थी। लेकिन सबसे हैरानी की बात तो यह है कि 2018 में उनके सेंसेशन का कारण प्रिया को गूगल ने मोस्ट सर्च सेलेब भी बना दिया था, जहां उन्होंने दीपिका और सनी जैसे बड़े बड़े स्टार्स तक को पीछे छोड़ दिया था। और इसी के साथ ही ऐसी उड़ती उड़ती खबर भी आई थी कि उनके बढ़ती पॉपुलैरिटी के चलते प्रिया सिर्फ एक इंस्टा पोस्ट के लिए पूरे आठ लाख चार्ज कर रही थी। अब वैसे तो उनकी डेब्यू मूवी उनकी विंक जितना धमाका नहीं कर पाई, लेकिन इसके एक छोटे से क्लिप ने इनके पूरे करियर को ही सेट कर दिया। नंबर चार, रानू मंडल। 2019 में रोज की तरह रानू मंडल वेस्ट बंगाल के एक रेलवे स्टेशन पर गा रही थी, लेकिन यूं रोज स्टेशन पे गाना एक दिन उनकी पूरी जिंदगी की दिशा बदल देगा, ये उन्होंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था। दरअसल हुआ ये कि 2019 में जब रानू मंडल की सुरीली आवाज इंटरनेट पर डाली गई, उसने लोगों को कुछ इस कदर दीवाना बना दिया था कि इस वीडियो पर पूरे 25 लाख व्यूज आ गए थे और रानू की किस्मत रातों रात चमक गई थी। और इनकी यही वायरल सेंसेशन के चलते उनको कई बड़े-बड़े म्यूजिक डायरेक्टर और मूवी डायरेक्टर से ऑफर आने लगे थे। इसके अलावा भी रानू, जिन्हें लोग प्यार से राना घाट की लता बुलाने लगे थे, उन्हें एक music reality show Indian Idol पर भी जाने का मौका मिला था, जहां उनकी किस्मत की जर्नी ने एक और बड़ा मोड़ ले लिया, क्योंकि यही वो मंच था जहां बॉलीवुड सिंगर हिमेश रेशमिया को रानू का टैलेंट इतना ज्यादा पसंद आ गया था कि उन्होंने रानू को अपनी मूवी में गाना गाने का ऑफर ही दे दिया था। और बिना कोई देरी करते हुए रानू ने हिमेश के साथ बॉलीवुड में अपना सबसे पहला गाना तेरी मेरी कहानी रिकॉर्ड किया, तो जिसे लोगों ने उतना ही ज्यादा पसंद किया, जिसके बाद उन्होंने हिमेश की फिल्म के लिए और दो गाने भी रिकॉर्ड किए थे। पर रानू की जिंदगी में सिर्फ नाम और शोहरत ने ही एंट्री नहीं मारी थी, बल्कि उनके वायरल हो जाने की वजह से उन्हें अपनी बिछड़ी हुई बेटी के साथ फिर से रीयूनाइटेड होने का मौका मिला था। वैसे यहाँ तक तो सब ठीक ठाक चल रहा था, लेकिन कहते हैं ना कि अच्छी बात को बिगड़ने में ज्यादा समय नहीं लगता। तभी तो जब इनका एक और वीडियो वायरल हुआ तब लोगों ने फौरन ही रानू को भला बुरा सुनाना शुरू कर दिया, क्योंकि ये वीडियो में रानू का अलग ही रूप लोगों के सामने आया, जहां वो एक फैन के साथ बदतमीजी से बात करते हुए नजर आई थी और जिस स्पीड से रातों रात लोगों ने सेलिब्रिटी की कुर्सी पर उन्हें बैठाया था उसी स्पीड से उनको वापस नीचे भी उतार दिया। नंबर पांच, सहदेव दिरदो। एक 12 सेकंड के क्लिप की कीमत तुम क्या जानो रमेश बाबू, क्योंकि यही 12 सेकंड किसी छोटे से बच्चे की जिंदगी बदल सकते हैं। अरे समझे नहीं, मैं बात कर रहा हूं इस साल की वायरल सेंसेशन जाने मेरी जाने मन। जी हाँ, जाने मेरी जाने मन सिंगर सहदेव की, जिनकी इस 12 सेकंड के क्लिप ने पूरे देश के मुंह पर इस गाने को चिपका दिया था और कुछ ऐसा चिपका दिया कि कोई भी सोशल मीडिया खोलने पर बस यही गाना सुनाई दे रहा था।
जाने मेरी जाने मन बचपन का प्यार।
अब वैसे तो सबको ये गाने और वायरल क्लिप की खबर हो गई, लेकिन आखिर कहां से आया ये बच्चा जिसने चंद सेकंड में अपनी पूरी इंडिया की जनता के दिलों में जगह बना ली थी। तो सीन कुछ ऐसा है कि जनता को अपने अनोखे गाने पर नचाने पर मजबूर करने वाले 12 साल के सहदेव की कहानी शुरू होती है छत्तीसगढ़ के एक छोटे से गांव में, जहां ये अपने पिता और भाई बहनों के साथ रहते हैं। और जिस क्लिप ने उन्हें रातों रात सेलिब्रिटी बना दिया वो दरअसल आज से दो साल पहले ही सहदेव के स्कूल में रिकॉर्ड किया गया था, जिसको उनके टीचर ने बस ऐसे ही अपने इंस्टाग्राम पे पोस्ट कर दिया था। अब यही वो वीडियो था जिसको रैपर बादशाह ने अपनी ट्यून और बीट्स लगाकर अपलोड कर दिया था। तब जाकर जनता को सहदेव के बारे में पता चला और वो इस छोटे से बच्चे के पीछे पागल हो गए थे। और आप मानोगे नहीं, ये वायरल वीडियो को लेकर लोगों में ऐसा पागलपन बढ़ गया था और खुद बादशाह को सहदेव की गायकी इतनी पसंद आई कि उन्होंने सहदेव के साथ छत्तीसगढ़ में मिलने का प्लान बनाया और उसे अपने आने वाले म्यूजिक वीडियो तक में लेने का वादा किया। यही नहीं, सहदेव के फेम के चलते उन्हें इंडियन आइडल के मंच पर भी जाने का मौका मिला था, जिसके बाद उनकी पॉपुलैरिटी और भी ज्यादा बढ़ गई, जहां उन्हें छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल तक ने बुलावा दिया था और सबके सामने उनकी काफी तारीफ भी की थी। यानी देखा जाए तो ये सारे लोगों का टैलेंट या कोई केस में टैलेंट ना होने की वजह से उनको फेम जरूर मिल गया। मतलब पब्लिक को तुम कुछ भी दिखा दो, चाहे वो सुरीला म्यूजिक हो या उसकी आड़ में फटे हुए स्पीकर की तरह कोई म्यूजिक, लोग यूं ही यूनिकनेस को पकड़ के तुम्हें वायरल जरूर कर देंगे। क्या आपके पास भी ऐसा कोई हटके टैलेंट है जो आपको रातों रात इंटरनेट चेहरा बना दे? नीचे कमेंट में लिखकर मुझे जरूर बताइएगा। और साथ ही आपको इन सब वायरल हुए स्टार्स में से किसकी कहानी सबसे ज्यादा अच्छी लगी वो भी बता दीजिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर करना ना भूले। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। शुक्रिया।